हेलो दोस्तों, कैसे हो? Asur Season 2 के भाई सारे एपिसोड लाइव कर दिए गए। पहले तो भाई जियो ने बोला था कि डेली एक एपिसोड दिखाएंगे, भाई पब्लिक की डिमांड इतनी बढ़ी, भाई इन्होंने 2 जून को ही सारे एपिसोड रिलीज़ कर दिए, हमने एक साथ सारे देख लिए। तो भाई रिव्यू शुरू करते हैं। देखो हम शुरू से समझते हैं, asur जो पहला सीजन था जिस उसकी कहानी जहाँ तक बिल्डअप हुई उसमें जितने उतार चढ़ाव दिखाए थे भाई, इतने सस्पेंस दिखाए थे जितने तकरीबन बहुत सी कम सीरीजों में होते। 3 साल पहले लोगों को शॉक कर दिया था। और सीजन का अंत जहाँ किया था, जो हमारे हम सोच रहे थे कि भाई यही शुभ है, क्योंकि भाई ये सीबीआई के साथ जुड़ा हुआ था, उनका कंप्यूटर एक्सपर्ट था, और भाई वो तेज़ दिमाग दिखा रखा। जैसे सीजन में इसकी कहानी को बिल्डअप किया गया था कि एक बंदा ऐसा है जिसका आईक्यू लेवल बहुत ऊपर है, तो हमने तो सोचा यही शुभ है, पर भाई सीजन 2 में ये सब कुछ बदल गया। हम जिसको शुभ सोच रहे थे वो शुभ का साथी निकला। भाई एक चीज़ बताओ, देखो हम asur को समझते हैं, asur क्या है। पहले ज़मानों में तो भाई लगा लो इंसानों को मारने वाले, उनकी हत्या करने वाले, खाने वाले राक्षसों को asur बोलते थे। पर आज के मॉडर्न युग में asur कौन है? जो भाई लोगों का ब्रेन वॉश कर रहा है, ब्रेन वॉश करके उनसे गलत काम, आतंकवाद और भाई ह्यूमन बम बनवा रहा है। वो ब्रेन वॉश ही तो, वो asur ही तो है। वो asur क्या है? एलन मस्क ने कहा था कि आने वाले समय में दुनिया का सबसे बड़ा खतरा एआई है। आप परमाणु बम से भी खतरनाक एआई को सोच सकते हैं, जो कि बहुत सी फिल्मों में भी दिखाया गया, हॉलीवुड की फिल्मों में। भाई ये चीज़ इस सीरीज़ में दिखाई गई, भाई एआई द्वारा आप क्या कर सकते हो। तो भाई शुभ तो पहले जीनियस था, अब वो क्या करता, कुछ इस टाइप का एक सिस्टम बनाता है जिसमें भाई वो एआई से सब कुछ कंट्रोल कर सकता है। क्योंकि भाई इस आज के टाइम पे सब कुछ डिजिटल है, आपकी करेंसी, बैंकिंग, आपकी लाइफ, सब कुछ इन आप लगा लो इंटरनेट बेस है, आपकी सब कुछ ऑनलाइन है। तो भाई जब सब ऑनलाइन है तो भाई कोई उसको हैक भी कर सकता है। यही इसी फिल्म में दिखाया हुआ है आज का asur किस तरीके से आप अपना मिशन पूरा करता है और भाई वो किस तरीके से लोगों का माइंड ऐसा सेट कर देता है कि दुनिया में धर्म कर्म कुछ नहीं है, इंसान इंसान का दुश्मन बन जाता है। और भाई इसी उतार चढ़ाव में पूरी सीरीज दिखाई हुई। यार इस फिल्म में इतने ट्विस्ट है, इतने मतलब उन्होंने सस्पेंस क्रिएट किया हुआ कि यार लास्ट तक हमें इसका चेहरा ही नहीं पता चलता कि शुभ कौन है। कहानी इतनी ज़बरदस्त बिल्डअप की गई है। अभी तक मैंने इंडिया में कोई ऐसे सीजन या ऐसी सीरीज नहीं देखी जिसमें इतनी अच्छी कहानी बिल्डअप की गई है जो लास्ट की आखिरी कड़ी तक सबको बांध के रखे। यार हम 3 साल से इंतज़ार कर रहे थे सेकंड सीजन का, और भाई जब ये आया है ना तो भाई साहब इसने तबाही मचा दी है। ये लगा ले इसने इंसानियत को झंझोड़ कर रख दिया, इंसान का चेहरा इंसान को दिखाया है कि मुसीबत आने पर इंसान अपने भगवान की बलि देने के लिए तैयार हो जाता है। तो भाई ये सच है, asur सब में है यार। पहले तो असुर की अलग प्रजाति थी, असुर अलग थे, देव अलग थे, मानव अलग थे। अब तो भाई आज के इंसानों में देव भी है, असुर भी है और वो मानव तो है ही। तो भाई इस सीरीज ने तो लगा लो एक अलग कॉन्सेप्ट बनाया है। देखो हम जितनी भी सीरीज या फिल्में देख रहे हैं वो किसी की रीमेक है या बेमतलब की स्टोरी पे आधारित है, पर भाई इसकी स्टोरी अभी तक बहुत अच्छी है। और भाई इसके सीजन के लास्ट में इस स्टोरी को आगे और भी बढ़ाया जाएगा, इस टाइप से हम हिंट मिले हैं, क्योंकि भाई असुर का कभी अंत नहीं होता। इसमें कली और कल्कि दिखाया है, भाई कली का अवतार कौन है, कल्कि का कौन है, तो उसने कहा भी है कली कभी ख़त्म नहीं हो सकता, वो अनंत है। क्यों? वो एक रूप से दूसरे रूप में ट्रांसफ़र होता रहता है। भाई जिसके अंदर शैतान है जो दूसरों को कंट्रोल कर सकता है, दूसरे का माइंड कंट्रोल कर सकता है, भाई वो कली है। और आने वाला युद्ध भी ऐसा ही एआई बेस होगा। तो भाई इसी हम सी, सीज़न पे आते हैं। तो भाई कहानी बहुत बढ़िया है, हम मैं इसको फाइव में से फाइव स्टार देता हूँ। सबकी एक्टिंग इतनी ज़बरदस्त है जैसे रियल लाइफ में जी रहे हो। तो भाई सीरीज आप ज़रूर देखो, पूरे परिवार के साथ देखो, मस्ट वॉच है। इसमें कोई वर्गल या कोई गंदे सीन नहीं है जो आप फैमिली के साथ नहीं देख देख सकते, क्योंकि आजकल के सीरीज़ों में गंदगी पहले दिखाते हैं, कहानी बाद में परोसते हैं। तो भाई कहानी एक नंबर है, ज़रूर देखो। और ऐसे रिव्यू हम आपके लिए लाते रहेंगे। हमारे चैनल को लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।